हेलो फ्रेंड्स नमस्कार जै जिनेंदर जै श्री महाकाल स्वागत आप सभी का मेरे इस वीडियो में जहां हम करेंगे कमोडिटीज इवनिंग के अपडेट करने के पहले हमारे पास मॉर्णिंग के अपडेट करने के लिए ओर्वीव कुछ भी नहीं है क्योंकि आप लोगों को सिर्फ लेवल्स दिये गया थे कहीं पर कुछ एक्जिक्विशन नहीं हुआ कहीं कोई रेकमेंडेशन नहीं थी तो सीधे आगे पड़ते हैं इवनिंग अपडेट्स पे सुबह थोड़ा सेंटी हो गया था लेकिन क्या करूं एक्चलि मैं भी एक इंसान ही प्रणाट सकता है जिस नजेरेश से देखिंगे लेकिन मुझे इतना पता है सच्चे दिल से मैं जो भी कहता हूं कुछ भी स्क्रिप्ट राइट नहीं करता हूं कोई भी पॉइंट नहीं लिखता हूं बस जो मन में आता है वो बोल देता हूं और वीडियो अपलोड कर दे नहीं में और अगर आप लोगों को कुछ अच्छा लग रहा है तो मुझे बताईए कमेंट कर गये और अगर कुछ सुधार की जरुत है तो भी मुझे बताईए मैं दोनों एक्षप्ट करने के लिए रेडियो हूं अगर अच्छा है तो भी बताईए उससे मुझे पहुंक हो तो अपने उग्लियों को थोड़ा थीक लगताई अच्छा लर्ता लगता है तो अच्छे कमНеंट करी ये बुरा लगता दो बुरे कमेंट करीं देखिए जिसारा से मुझे पांच लोग पिडीयो देखते और गप से दबाते लिएस उस तरह से आप लोग को भी करना है फटा फटा लाइक करते जाहिए वीडियोस को ताकि उन तीन पांच लोग यह तीन पांच लोग जो है न वो किस टाइब के लोग है मैं बताता हूं वो लोग जिनके धंदा मेरी वज़ा से बंदोने वाला है आज नहीं होगा कल नहीं होग गया आप दस मेहने बाद हो जाएगा यह फ़रजी लोग फ़रजी एडवाईजार जो होते ना विदाओट सेवी रजिस्ट्रेशन आप किसी से भी एडवाईजवरी लीजिये उसका सेभी रेजिस्ट्रेशन जरूराद होगा वरना सब फेक है तो वह लोग मुझे लाइक करिए और जिस किसी से भी सर्विसेस लेते हैं जिसको भी फॉलो करते हैं उसका से भी रेजिस्ट्रेशन नंबर जरूर चक करिए चलिए बात को आगे बढ़ाता हूं बात करते हैं कुरूड की कुरूड अभी चल रहा है 3402 कुरूड ने लोग पोस्ट के 3395 का है सुबह का यह 3530 का कुरूड के रेजिस्टेंस निकल का रहे हैं 3455 के और 3495 के अगर आप लोगों को यह 50 रुपे से 50 रुपे से 55 रुपे की रेंज में मिले 34 अच्छा कुरूड में कोई फसा तो नहीं आप लोगों में से मेरे साथ जितने भी जुड़े हुए ना आज तक कुरूड में कोई फसा है ना नैचल स्टॉक मार्केट की वीडियो देखते हैं बारा 419 का निफ्टी इंडेक्स ने हाई लगाया बारा 410 के आसपस बोल दिया था दंके की चोट पे सारा मुनाफ़ा बुक कर लो देखो वहां से स्टॉक मार्केट कैसी डह गई है क्रूड में और एंजी में कोई बाय में निफसा अब दूसरी इक स्ट्रेटिजी बताईए जब भी आप लोगों को तेजी लगती है गोल्ड को बाय करिए सिल्वर को सेल करिए हमेशा मुनाफ़ा देगी मैक्सिम टेम मुनाफ़ा देगी कुरूड अभी चल रहा है 3402 कुरूड के रेजिस्टेंस निकल कर रहे हैं 345495 सब भाव देखे हुए हैं तो कुरूड अगर आप लोगो 3455 के आसपस मिले 5055 के आसपस मिले तो वहां सेल करिए 3501 का सब्सक्राइब करें और 304 तक के टार्गेट एक्सपक करेंगे इसको मैं अपनी रिकमेंडेशन शीट में लोगा लेकिन सिर्फ एक लोट की इंट्री लोगा क्योंकि मैं अभी तक हर बार दो-दो लोट की इंट्री लेता था बहुत तूटा हुआ है गर मेरे लिए मेरी परफार्मेंश जितना इंपर्ण आप लोगों के लिए आपकी लेजर है उतनी इंपर्णन डेली मेरी परफार्मेंश टे एक लोट की इंट्री लोगा ज्यादा रिसीव भी काम ने करूँआ बात करता हूं नैच्रल कैस की नैच्रल कैस अभी चल रही है 12810 इसका लोग पोस्ट हुआ है 12710 13380 इसके इसके रिस्टेंस निकल के आ रहे है 132 20 134 लोवर लेवल में सपोर्ट निकल के आ रहे है 125 214 124 10 और 121 60 आज नैच्रल कैस का रात में इंवेंटरी डेटा है हाई पोस्ट हुआ 3380 का बहुत उपर है नैच्रल कैस अगर आप लोगो 130 रुपए और 131 रुपए के आसपस मिले 130 131 के बीच में तो सेल इनिशेट करिए 134 10 का स्टॉप लोज मिंटेन करिए तार्गेट जो मैंने सपोर्ट लेवल बताएं इसकी भी मैं एक ही लोट की इंट्री लोगा मैं अभी तक दो दो लोट की इंट्री लेता हूं क्योंकि कि मैंने अपनी कैपिटल को अपनी परफॉर्मिन शीट में जब से आप लोग के समख्चे वीडियो अपलोड करना चालू किये बोला हूं और रिकॉर्ड किया हूं कोई बदमासी नहीं कि एक दो दो तिन गंटे पहले आप लोग के समख्चे लेवल दिये हुए हैं जैसे समय राज दे रहा हूं वैसे हमेशा दिये हुए 131 के बीच में मिलेगी तो सेल इनिशिट करूंगा ओभी एक लॉट से 134 टेन का स्टॉप लोग करूँगा परफॉर्मिल शीट में टार्गेट 125 201 2410 121 60 चली बात करते हैं गोल्ड की गोल्ड अभी चल रहा है 42 720 गोल्ड म मैं बाई करके एंए कल रात में मैंने वापस बाइए करवाया था 42 Hi people in hell 4256 का लोग सब्सक्राइव सूबह सबक्रत क्या दिया था 42.480 का देख लो इस तहीं कैरो आपका उनची कर रहा है वापस से 42 820 42 910 को संवाure 43 Chao Isi 2000 नाइटेन नाइटेन थीक रिडिगा 43 3099 सपोर्ट निकल के आ रहे हैं 42 480 42 365 42 050 गोल्ड अप है और अभी भी अप है लोवर लेवल में आप लोगो अगर 365 के आसपस मिले तो वहाँ पर करिए 250 का स्टॉप लोस मिंटेन करिए टार्गेट जो मैंने आप लोगो रेस्टेंस लेवल बताएं बात करते हैं सिल्वर की गोल्ड का लोव है भी 456 का 3 350 और 400 के बीच मिले तो बाइनिशेट करेंगे 250 का स्टॉप लोस लेंगे मैं तो गोल्ड मीनी की इंट्री लेता हूं सिल्वर सिल्वर अभी चल रही 47,000 सिल्वर का लोव पोस्ट हो है 46 826 हाय पोस्ट हो है 47 184 का सिल्वर के सपोर्ट निकल के आ रहे हैं 46 800 46 600 46 500 रजिस्टेंस निकल के आ रहे हैं 47 222 47 401 4788 कंपेरेटिवली मुझे सिल्वर बुलिश नहीं लग रही एक तम जितना गोल्ड लग सब्सक्राइब करने की तो वहां पर बेचना चाहिए और 521 लगाना चाहिए 47 501 का तार्गेट जो मैंने आप लोगो सपोर्ट लेवल बताएं मैं इसकी कोई इंट्री अपनी परफॉर्मिंशिप में नहीं लूँगा कॉपर कॉपर की तो कल एक्सपायरी है आज छोड़ देते हैं ओवराल वीक है 416 70 February वाइदा चल रहा है 415 और 41160 का सपोर्ट है 424 10 427 का रेजिस्टेंस है रेजिस्टेंस भी बहुत दूर है और सपोर्ट लेवल के आसपस खड़ा हुआ है तो छोड़ देते हैं आज आज को परफॉर्मेंस शिट में लूँगा मंदी वा तेजी वाले अभी भी सतर्क हो जाईए पुलबैक आता है तो माल एक बार निकाल देजिए गोल्ड की इंट्री लूँगा अगर नीचे लोवर लेवल मिलते हैं बजार दो गोल्ड को आप लोगो याद होगा तो मैंने हुआ तो यह थी हमारी कमोडिटी की इवनिंग अपडेट आशा करता हूं आप लोगो मेरे वीडियो पसंद आ रहे हैं पसंद आ रहे हैं तो जल्ली से लाइक बटन दबा दीजे सब्सक्राइब करवाई ये अपने फ्रेंड्स फैमिली से ताकि वो भी मेरे द्वारा बता अप्रिशेशन वे नाइस प्रफिटेबल टाइम अगें जय हिन जय भारत